ये किलर पब्लिक स्पेस में बॉडी छोड़ता है, पुलिस बॉडी तक नहीं पहुंचती, वो बॉडी पुलिस तक पहुंचाता है।
दर्शकों का टेस्ट अब बदल चुका है। दर्शकों का कंटेंट से भरी फिल्मों की ओर झुकाव बढ़ रहा है। इसका साफ असर बॉलीवुड की फिल्मों पर पड़ा है, चाहे वो आमिर खान की फिल्में हो या फिर अक्षय कुमार की, कोई भी फिल्में चल नहीं पा रही है। लगातार एक के बाद एक फिल्में फ्लॉप हो रही है, चाहे अच्छे बजट की फिल्में हो या फिर कम बजट की, कोई भी फिल्म साउथ की फिल्मों के आगे टिक नहीं पा रही है। लेकिन ऐसे में कुछ अच्छी फिल्में भी बनी है जिसे दर्शकों ने बेहद पसंद किया है। आज मैंने कुछ ऐसे ही बॉलीवुड की फिल्मों को इस काउंटडाउन वीडियो में शामिल किया है जो इसी साल रिलीज हुई है और जिसके कंटेंट को दर्शकों ने काफ़ी पसंद किया है। तो वीडियो पर बने रहे। सो हे फ्रेंड्स, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel cinema and popcorn. इससे पहले कि मैं वीडियो स्टार्ट करूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही रहे उस नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएं ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट आपको मिल सके। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। काउंटडाउन के नंबर 5 पे आती है साल 2022 में रिलीज हुई suspense thriller movie hit the first case, जिसे IMDb की तरफ से 7.1 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है और 75% गूगल यूजर ने इस मूवी को लाइक किया है। इस मूवी के लीड रोल में नजर आए हैं राजकुमार राव, सानिया मल्होत्रा, शिल्पा शुक्ला, जतिन गोस्वामी जैसे कलाकार। बात करें मूवी के स्टोरी लाइन के बारे में तो फिल्म की कहानी राजकुमार राव के इर्द गिर्द घूमती है, जो अपने अतीत के दर्द से जूझ रहा है, लेकिन तभी हैदराबाद में प्रीति नाम की एक लड़की रहस्यमय तरीके से गायब हो जाती है और विक्रम को किसी भी कीमत पर इस केस को सुलझाना है। फिल्म की कहानी इस केस के सुलझाने की है, जिसमें लगातार रोमांच बना रहता है। अब प्रीति के गायब होने के पीछे किसका हाथ है, क्या विक्रम इस केस को सुलझा पाता है कि नहीं, प्रीति लापता होती है या खुद गायब होती है, इन सवालों के जवाब जानने के लिए आपको फिल्म देखना होगा। अगर आपने इस फिल्म को मिस कर दिया है तो जल्दी से देख लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। काउंटडाउन के नंबर 4 पे आती है साल 2022 में रिलीज हुई एक्शन ड्रामा मूवी runway 34, जिसे IMDb की तरफ से 7.1 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है और 85% गूगल यूजर ने इस मूवी को लाइक किया है। इस मूवी के लीड रोल में नजर आए हैं अमिताभ बच्चन, अजय देवगन, रकुलप्रीत सिंह और कैरी मिनाटी जैसे कलाकार। बात करें मूवी के स्टोरी लाइन के बारे में तो कहानी विक्रांत खन्ना के इर्द गिर्द घूमती है, जो एक पायलट है। विक्रांत खन्ना अपनी को पायलट तानिया के साथ दोहा से कोची की उड़ान भरता है। स्काईलाइन 777 फ्लाइट कुल 150 पैसेंजर के साथ अपनी उड़ान तय करता है। हालांकि इस फ्लाइट का सफर उस वक्त भयावह हो जाता है जब खराब मौसम की वजह से उसकी लैंडिंग में दिक्कत आने लगती है। अपने को पायलट के सजेशन को न मानते हुए विक्रांत न केवल अपनी लैंडिंग डेस्टिनेशन बदलता है, बल्कि इस दौरान मेडे का मैसेज भी भेजता है। सेफ लैंडिंग होने के बावजूद विक्रांत पर जांच बैठती है। इस जांच के दौरान विक्रांत के साथ क्या क्या होता है, इसके लिए आपको यह फिल्म देखनी होगी। अगर आपने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा है तो जल्दी से देख लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से इस फिल्म को देख सकते हैं। इस काउंटडाउन के नंबर 3 पे आती है साल 2022 में रिलीज हुई action crime adventure movie Vikram Vedha. Film की IMDb rating तो स्पेसिफाई नहीं है। इस मूवी के लीडर में नजर आए हैं ऋतिक रोशन, सैफ अली खान, राधिका आप्टे जैसे कलाकार। बात करें मूवी के स्टोरी लाइन के बारे में तो कहानी एक पुलिस अधिकारी और एक खूंखार गैंगस्टर के अराउंड लिखी गई है। विक्रम एक ईमानदार पुलिस इंस्पेक्टर है, जबकि वेदा एक खूंखार गैंगस्टर। विक्रम को अच्छाई और बुराई का अंतर पता है, वह जानता है कि क्या सही है और क्या गलत। एक इनकाउंटर में पुलिस वाले वेदा के गैंग के कुछ बदमाशों को मार डालते हैं, लेकिन अभी वेदा को पकड़ना बाकी है। कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब अचानक वेदा खुद को पुलिस स्टेशन आकर आत्मसमर्पण कर देता है। उसने आत्मसमर्पण क्यों किया है कोई नहीं जानता। इंट्रोगेशन के दौरान वेदा विक्रम को एक कहानी सुनाना चाहता है। अब कहानी के जरिए वेदा विक्रम को उलझाना चाहता है। अब आगे की कहानी जानने के लिए आपको पूरी फिल्म देखनी होगी। अगर आप इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से इस फिल्म को देख सकते हैं। हमारे काउंटडाउन के नंबर 2 पे आती है साल 2022 में रिलीज हुई एक्शन क्राइम मूवी Cuttputlli, जिसे IMDb की तरफ से 5.9 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है और 74% गूगल यूजर ने इस मूवी को लाइक किया है। इस मूवी के लीडर में नजर आए हैं अक्षय कुमार, सरगुन मेहता, रकुल प्रीत सिंह और चंद्रचूड़ सिंह जैसे कलाकार। बात करें मूवी के स्टोरी लाइन के बारे में तो कहानी एक साइको किलर की ढूंढने की है जो लगातार मर्डर कर रहा है। एक दिन लिफ्ट में एक लड़की की लाश मिलती है। लाश की स्थिति बेहद खराब होती है, जिसे देखकर किसी का भी दिल दहल सकता है। पुलिस को सूचित किया जाता है। पुलिस अफसर अर्जुन शेट्टी इस मामले की जांच शुरू करते हैं और देखते ही देखते अपराधी इतना निडर हो जाता है कि वह खून करके खुद पुलिस तक लाश पहुंचा देता है। अपराधी ने पुलिस के नाक पर दम कर दिया है और अब लड़कियों की हो रहे हत्याओं से पूरे इलाके में पैनिक फैल जाता है। अर्जुन शेट्टी अपराधी को पकड़ने के लिए एक माइंड गेम तैयार करते हैं। फिर शुरू होती है अपराधी और पुलिस के बीच लुका छिपी। अब कैसे अपराधी को पकड़ा जाता है यह जानने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा है तो जल्दी से देख लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से इस फिल्म को देख सकते हैं। तो फाइनली हमारे काउंटडाउन के नंबर 1 पे आती है साल 2022 में रिलीज हुई mystery drama movie Khuda Haafiz chapter 2, जिसे IMDb की तरफ से 8.1 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है और 91% गूगल यूजर ने इस मूवी को लाइक किया है। इस मूवी के लीडर में नजर आए हैं शिवलीका ओबराय, विद्युत जामवाल, मेनका रॉय और शिवा चड्ढा जैसे कलाकार। बात करें मूवी के स्टोरी लाइन के बारे में तो कहानी वहीं से शुरू होती है जहां इसका पहला पार्ट खत्म हुआ था। नरगिस अपने कड़वे अतीत से निकलना चाहती है, वह डिप्रेशन में है और डॉक्टर की मदद ले रही है। समीर नरगिस की मानसिक स्थिति ठीक करने के लिए 5 साल की एक अनाथ बच्ची नंदनी को गोद लेता है। धीरे धीरे नरगिस उसे अपना लेती है। अचानक एक दिन स्कूल के बाहर नंदनी का अपहरण हो जाता है। दुष्कर्म करने के बाद दरिंदे उसे खेत में फेंक देते हैं। नंदनी के मौत से समीर की जिंदगी में भूचाल आ जाता है। अब नंदिनी को किडनैप कर उसके साथ दुष्कर्म करने वाला कौन है, समीर कैसे उन्हें खोजकर सजा देता है, यह सब जानने के लिए आपको फिल्म देखना होगा। अगर आप इस फिल्म को देखना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से इस फिल्म को देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज के काउंटडाउन वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। और अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर मैं latest movie and web series की लिंक शेयर करता हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।